Harlan Coben का एक और नॉवल है जिसके ऊपर Netflix वालों ने ओरिजिनल Limited सीरीज़ बनाई है, जिसका नाम है Gone for good. ये असली में फ्रांस फ्रेंच लैंग्वेज में है, मगर ये इन्होंने इंग्लिश में डब करके डाली हुई है, तो मैंने तो इंग्लिश में ही देखी है। तो इसके अंदर पाँच एपिसोड्स हैं, हर एपिसोड में एक एक बंदे की इन्होंने खूबी बताई है। आगे पीछे करके बहुत सारी स्टोरीज हैं। हम ऐसे बताते हैं कि गिलिमो एक लड़का है जिसका भाई है फ्रेड, और 2010 की टाइमलाइन में ये देखता है कि फ्रेड का जो दोस्त है एक गंजा, उस गंजे ने उसको गोली मार दी है। और वो वही Harlan Coben का वही एक जो the woods देखा था उसके अंदर भी यही था, अब इसके अंदर भी सेम यही चीज़ मैंने फील करी है कि people have died but their bodies are not found, so they are like सोच लिया गया है कि they are dead but eventually they are not dead, they will still come up somehow. तो the woods में भी यही था, इसके अंदर भी यही है। और फ्रेड जो है वो ज़िंदा है, मगर सारी दुनिया को पिछले दस साल से यही लग रहा है कि वो मर गया है। और इसकी जो गर्लफ्रेंड है वो भी उसी दिन मर गई है जिस दिन फ्रेड मरा है। और सबको यही लग रहा है कि गंजे ने फ्रेड को भी मारा है और इसकी गर्लफ्रेंड सोनिया को भी मार दिया है, गलीमो की। अब <clears throat> 2019 चल रहा है और 2019 के अंदर इसकी एक नई गर्लफ्रेंड है एक, और जो इसकी नई गर्लफ्रेंड है उसका नाम जुडिथ है। और इसकी मदर की डेथ हुई है, इसके गलीमो की मदर की डेथ हुई है, तो उसकी डेथ के साथ ही वो गायब हो गई है इसकी गर्लफ्रेंड जो है। और ये सोशल वर्क का काम करते हैं, दो साल से इसकी गर्लफ्रेंड थी। तो टाइमलाइन वो भी है एक। तो इवेंचुअली हमें पता चलता है धीरे धीरे कि जो इसकी गर्लफ्रेंड है उसकी डेथ हो गई है बाद में, क्योंकि अभी तो वो गायब हुई है ना, तो उसकी डेथ हो गई है। जैसी उसकी बॉडी देखते हैं तो इनको पता लगता है कि गर्लफ्रेंड नहीं है, मगर सेम नेम की कोई और आ रहा है। इवेंचुअली हमें पता चलता है कि जो वो लड़की है वो और फ्रेड की, फ्रेड ने अब शादी कर ली है किसी से और उसकी एक बेटी भी है और फ्रेड की वाइफ है। तो फ्रेड जो है वो पिछले दस साल से सबको यही पता लगने दे रहा था कि वो डेड है, मगर वो अलाइव है और उसकी शादी हो गई है, मतलब उसकी एक वाइफ है और उसकी एक बेटी है। और ये जो लड़की है जो जुडिथ बन के इसकी लाइफ में आई थी, इसके भाई गलीमो की लाइफ में आई थी, उसका नाम असली नाम नोरा है। और वो जो नोरा है वो गायब हो गई है और जुडिथ जुडिथ जो है फ्रेड की वाइफ, उसकी डेथ हुई है। तो हमें बाद में पता चलता है कि जो फ्रेड, उसका एक फ्रेंड गंजा और एक और कोई और तीसरा फ्रेंड है, वो तीनों मिलकर ड्रग्स का काम करते होते हैं। और जो फ्रेड है उसको पुलिस पकड़ के ले जाती है और वो क्या कहता है कि वो कहता है कि मैं तुम्हें, मैं पुलिस वालों को कहता है कि मैं तुम्हें अपने गंजा और अपने जो पार्टनर्स हैं वो दोनों पकड़वा दूंगा, तुम मुझे छोड़ दो। तो वो खुद नहीं कर पा रहा होता है ऐसे, तो वो जो गलीमो की पहली गर्लफ्रेंड होती है 2010 में सोनिया, उसको क्या, उसको वो भी उनके साथ एसोसिएटेड होती है, ड्रग्स बेच रही होती है। तो वो वो उस चक्कर में वो जो गलीमो की जो गर्लफ्रेंड है उसको भी मार देते हैं सोनिया को। और अब जो नोरा है वो बच, वो जिंदा है। और एंड में बताते हैं कि जो फ्रेड है वो गलती से वो, वो फ्रेड को गलीमो ही मार देता है, क्योंकि वो सबको मारने लगा होता है, उसकी नोरा को और सबको। तो ऐसा सा कुछ करके उन्होंने बताया। ये है कि इंटरेस्टिंग होता है, धीरे धीरे करके चीज़ें खुलती हैं।
Harlan Coben में बहुत सारे करेक्टर्स होते हैं तो बताने में स्टोरी कुछ खास नहीं होती, मगर देखने में ठीक लगती है, क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाते हैं। बाकी ठीक है, देखी जा सकती है Limited सीरीज़ है तो ऐसे समझ लो कि चार एक घंटे की पिक्चर है तो बस यही है इसमें। ओके।